नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 5 अगस्त शुक्रवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। कांग्रेस राजस्थान में महंगाई के खिलाफ बड़ा विरोध प्रदर्शन कर रही है। अलग अलग जिलों में नेता नए नए तरीकों से विरोध जता रहे हैं। राजस्थान से बड़ी संख्या में कांग्रेसी नेता और कार्यकर्ता दिल्ली में हो रहे प्रदर्शन में भी शामिल होने पहुंचे हैं। यहां कांग्रेस के राजस्थान प्रभारी अजय माकन, पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट को दिल्ली में प्रदर्शन के दौरान हिरासत में ले लिया गया है। जयपुर में कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के साथ कई मंत्रियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ सिविल लाइंस में धरना दिया। राजस्थान में शुक्रवार को जयपुर, उदयपुर, सीकर, अजमेर सहित कई जिलों में प्रदर्शन हुए हैं। पूर्वी राजस्थान में एक सर्कुलेटरी सिस्टम परिसंचरण तंत्र एक्टिव होने के साथ ही मानसून की तेज बारिश का दौर शुरू हो गया है। पिछले 24 घंटे के दौरान बांसवाड़ा, झुंझुनू, नागौर, प्रतापगढ़ जिलों में तेज बरसात हुई। राजधानी जयपुर में गुरुवार सुबह से रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार 7 अगस्त के आसपास उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी में एक लो प्रेशर सिस्टम डेवलप होगा, जिसके असर से अगले 2-3 दिन के अंदर राज्य के कुछ हिस्सों में भारी बारिश भी हो सकती है। अगले 24 घंटे में 13 जिलों में बारिश की संभावना है। इस बीच जयपुर में आज लगातार तीसरे दिन बारिश हुई। केंद्र सरकार ने लगातार तीसरी बार ब्याज दरों में बढ़ोतरी कर दी है, लेकिन इस बढ़ोतरी का राजस्थान के रियल एस्टेट बाजार पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ब्याज दरों में बढ़ोतरी का बोझ लोग कर्ज की समयावधि को बढ़ाकर हल्का कर लेंगे। राजस्थान क्रेडाई के अध्यक्ष धीरेन्द्र मदान का कहना है कि कोरोना के बाद अब राजस्थान के कारोबार ने रफ्तार पकड़ ली है। इससे अब लोगों में ब्याज दर का भय कम हो गया है। वर्तमान में कमोडिटी के दामों में गिरावट देखी जा रही है और जैसे जैसे दाम घटेंगे वैसे वैसे ब्याज दरों में भी नरमी आना शुरू हो जाएगी। झालावाड़ जिले में चिकित्सा विभाग की योजना के तहत अब परिवार नियोजन में सास बहू की जोड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। परिवार नियोजन को लेकर चिकित्सा विभाग की ओर से एक हजार दो सौ अठानवे सास बहू सम्मेलन होंगे। इसके लिए आशा, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और एएनएम की ओर से सास बहू की जोड़ी का चयन करने का काम शुरू हो चुका है। सम्मेलन में सास और बहू को बुलाकर डॉक्टर और आशा परिवार नियोजन की जानकारी देंगी। सास बहू सम्मेलन में कम से कम 10 जोड़ियों को शामिल किया जाएगा। दिल्ली और पंजाब में सरकार बनाने के बाद अब आम आदमी पार्टी का फोकस उनके पड़ोसी राज्य राजस्थान पर टिका हुआ है। फिलहाल आप पार्टी शहरों से लेकर गांव ढाणियों तक लोगों के बीच अपनी पैठ बनाने की कोशिशों में जुटी हुई है। इसके साथ ही संगठन विस्तार को लेकर कवायद भी धीरे-धीरे गति पकड़ने लगी है। खास बात यह है कि इस कवायद में आप पार्टी कांग्रेस भाजपा से एकदम विपरीत मॉडल पर काम कर रही है। कांग्रेस और भाजपा के मिशन 2023 के सामने आप पार्टी फिलहाल अपना संगठन कड़ा करने की ही कवायद में है। प्रदेश प्रभारी विनय मिश्रा की अगुवाई में संगठन को नए सिरे से खड़ा करने पर चरणबद्ध तरीके से काम किया जा रहा है।
सीकर में 10 साल से कागजों में उलझी कुंभाराम लिफ्ट पेयजल परियोजना की नई लागत राशि पर राज्य स्तरीय समिति ने मुहर लगा दी है। वीसीआर दरें संशोधित होने की वजह से प्रोजेक्ट की लागत बानवे सौ करोड़ रुपए तक पहुंच गई थी, लेकिन समिति की आपत्ति के बाद 8,780 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत पर ही मुहर लगी है। समिति की बैठक का कार्यवाही विवरण आने के बाद नोडल एजेंसी की ओर से निविदा जारी की जाएगी। निविदा जारी होने के बाद वर्षों से अटका प्रोजेक्ट का काम धरातल पर आ सकेगा। सीकर व झुंझुनू जिले के 1133 गांव ढाणियों के लोगों की पेयजल की उम्मीदें इसी प्रोजेक्ट से पूरी होंगी। इस बजट में राज्य सरकार ने 500 करोड़ रुपए इस योजना के लिए देने की घोषणा की थी, लेकिन दो बार प्रोजेक्ट की डीपीआर संशोधित होने की वजह से अभी तक काम शुरू नहीं हो सका। अजमेर शहर जिला कांग्रेस कमेटी ने शुक्रवार को देश में बढ़ती महंगाई व बेरोजगारी को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ हल्ला बोल प्रदर्शन किया। डाक बंगले से कांग्रेसियों ने निवर्तमान शहर अध्यक्ष के नेतृत्व में रैली निकालकर कलेक्ट्रेट पहुंचे और कलेक्टर चैम्बर के बाहर धरना लगा दिया। कुछ देर चले धरने के बाद कांग्रेस पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने अपनी गिरफ्तारी भी दी, जहां सिविल लाइंस थाना पुलिस ने पुलिस की बसों में सभी को बिठाकर थाने ले जाकर कुछ देर बाद छोड़ दिया। अजमेर शहर जिला कांग्रेस कमेटी के निवर्तमान अध्यक्ष विजय जैन ने बताया कि जिस तरह से देश में महंगाई बढ़ रही है, उससे हर वर्ग परेशान है। बूंदी जिले के देई सीएचसी की बड़ी लापरवाही सामने आई है। सीएचसी में तैनात डॉक्टरों ने उल्टा बच्चा बताकर प्रसव पीड़ा से करा रही राजीबाई माली की डिलीवरी करने से मना कर दिया और महिला को बूंदी जिला अस्पताल में रेफर कर दिया। रास्ते में एंबुलेंस 108 में ही नॉर्मल डिलीवरी के साथ प्रसूता ने बच्चे को जन्म दिया। चंदनपुरा निवासी प्रसूता राजीबाई माली को प्रसव पीड़ा होने पर परिजन देई सीएचसी लेकर पहुंचे, जहां पर डॉक्टरों ने डिलीवरी कराने के बजाय गर्भ में बच्चा उल्टा बताकर उसे जिला अस्पताल रेफर कर दिया। परिजनों ने डॉक्टरों से कहा कि सोनोग्राफी रिपोर्ट में बच्चा सीधा है, पर उन्होंने एक नहीं सुनी और महिला को रेफर कर दिया। सीकर में मुहर्रम को लेकर जिला प्रशासन किसी तरह की कोई कोताही नहीं बरतना चाहता। जिला कलेक्टर और एसपी ने अधिकारियों को गंभीरता से काम करने की सलाह दी है। आवारा पशु को लेकर लापरवाही सामने आई तो संबंधित अधिकारी को नहीं बख्शा जाएगा। इस बार चार्जशीट नहीं बल्कि सख्त से सख्त कार्यवाही को अंजाम दिया जाएगा। मुहर्रम को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रहा है। आज जिला कलेक्टर अविचल चतुर्वेदी ने शांति समिति की बैठक ली। वहीं बैठक में एसपी कुंवर राष्ट्रदीप भी मौजूद रहे। मीटिंग में कलेक्टर चतुर्वेदी ने अधिकारियों को लापरवाही नहीं बरतने के निर्देश दिए।
पुलिस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर सुरक्षा व्यवस्था में ड्यूटी देने, अधिकारियों की सुरक्षा में लगने वाले होमगार्ड और आपदा के समय लोगों को बचाने वाले सिविल डिफेंस के जवानों से कोटा में घर घर से कचरा उठवाया जा रहा है। कोटा नगर निगम उत्तर में घर घर से कचरा संग्रहण का ठेका खत्म होने के बाद गाड़ियों को चलाने के लिए होमगार्ड और सिविल डिफेंस के जवानों की ड्यूटी लगाई गई है। एक अगस्त से इन जवानों से काम लिया जा रहा है। दरअसल कोटा उत्तर में ठेके पर ड्राइवर लेकर कचरा संग्रहण के लिए टिपर चलाए जाते हैं। जुलाई में यह टेंडर खत्म हो गया तो समय रहते नगर निगम ने नए टेंडर जारी ही नहीं किए। राजस्थान के अलवर में भाजपा कार्यकर्ताओं ने भाजपा किसान मोर्चा प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य प्रकाश अधिचवाल और जिला मीडिया प्रभारी जितेंद्र गोयल के नेतृत्व में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया को तिरंगा सौंपकर हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की। प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया ने बताया कि अभियान भारत के सभी स्वतंत्रता सेनानियों, आजादी के महानायकों और शहीदों को श्रद्धा सुमन है। भारत की आजादी के लिए जिन वीर सेनानियों ने अपना सर्वस्व अर्पित किया, उनका सदैव स्मरण रहे। स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी साई ने मसाज थेरेपिस्ट के 104 पदों पर भर्ती निकाली है, जिसके लिए 35 साल तक की उम्र के कैंडिडेट्स साई की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर 6 अगस्त तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। कुल 104 में से 44 पद अनारक्षित हैं। वहीं ओबीसी के लिए 27, एससी के लिए 15, एसटी के लिए 7 और ईडब्ल्यूएस के लिए 10 पद आरक्षित हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।